Hello guys, welcome back to my channel. My name is sakshi Chaurasia. तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ स्टॉक का एनालिसिस शेयर करूंगी जिसके थ्रू आप कल मार्केट में सिंपली ट्रेड ले सकते हैं विथ लॉजिक। इसके साथ साथ मैं आपके साथ bank Nifty और Nifty का भी एनालिसिस शेयर करूंगी ताकि आप सिंपल वे में मार्केट में कल ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकें। ओके, तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। उसके पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो do subscribe to my channel and also click the bell icon ताकि ऐसे ही ट्रेडिंग रिलेटेड वीडियोस आप तुरंत देख सकें। तो चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। वेल गाइस, कल के मार्केट के एनालिसिस शुरू करने से पहले हम आज का मार्केट का एक ओवरव्यू देख लेते हैं। तो आज के मार्केट में हमें गाइस एक स्ट्रॉन्ग बेयरिश मूव देखने को मिला है। वेल गाइस, अगर आप वनडे के एनालिसिस में देखेंगे तो देखिए देखिए गाइस, यहाँ पे मार्केट ने इस ट्रेंड लाइन को टच किया, इस पर इसने एक रेड कैंडल बनाई है, तो हम कह सकते हैं कि येस, कल भी मार्केट में एक बेयरिश मूव देखने को मिल सकता है। वेल गाइस, मार्केट में बेयरिश मूव टोटली डिपेंड करता है कि कल ग्लोबल मार्केट किस तरीके से परफॉर्म करते हैं, क्योंकि अगर कल ग्लोबल मार्केट भी वीक रहे तो हो सकता है कि हमारा इंडियन मार्केट भी गैप डाउन ओपन हो सकता है, राइट। तो देखिए जो bank Nifty है उसमें हमें अभी बेयरिश सिग्नल देखने को मिल रहे हैं, राइट। देखिए इस पॉइंट पर। इसके साथ साथ अगर आप यहाँ पर 15 मिनट के एनालिसिस में भी देखेंगे तो देखिए ये अपनी एक मेजर रेसिस्टेंस पॉइंट पर है, राइट। तो कल हम कह सकते हैं कि यस, इसमें हमें डाउन साइड देखने को मिलेगा। उसी तरीके से गाइज आज जो bank Nifty थी वो भी 500 पॉइंट तक डाउन थी, राइट। ये भी 500 पॉइंट तक डाउन थी। अगर आप इसका वन डे एनालिसिस देखेंगे तो येस, ये भी एक मेजर रेसिस्टेंस को टच करके इसने एक बड़ी रेड कैंडल फॉर्म की है जो कि हमें एक बेयरिश सिग्नल देखने को मिल रहा है, राइट। इतने बड़े मूव के साथ देखिए गाइस, अगर आप दो दिन से देखेंगे तो हमें एक बड़ा ट्रेंडिंग मूव देखने को मिल रहा है। तो आज के दिन थोड़ा सा बेयरिश मूव बहुत ही नॉर्मल था, हो सकता है कि कल ये कंटिन्यू ना हो या फिर मार्केट लिटिल सा डाउन जाए। ओके, तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ कि कल के इंपॉर्टेंट bank Nifty और Nifty के लेवल्स क्या हैं, उसके बाद मैं आपके साथ स्टॉक का एनालिसिस शेयर करूंगी। वेल गाइस, मैं रेगुलरली जो अपने स्टॉक होते हैं डेली स्टॉक का एनालिसिस अपने Telegram चैनल पर अपडेट करती हूँ और आज जो मैंने आपको सिग्नल दिए थे उन सभी ने अपने टारगेट हिट किए हैं। ओके, तो चलिए, तो आपने अगर मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो गाइस आप वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए गाइस, इस पॉइंट पर जो bank Nifty है उसने अपने मेजर सपोर्ट लेवल को ब्रेक करा है इस पॉइंट पर और ये यहाँ से डाउन आ रहा है। ओके, तो इसका जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है वो है अराउंड 37,860 पर, राइट। अगर इसने इस लेवल पर आगे ब्रेक किया गाइस तो हमारा नेक्स्ट सपोर्ट लेवल इसके 200 पॉइंट तक डाउन है, तो यहाँ पर हमें एक बेरिश मूव देखने को मिल सकता है। सिमिलरली गाइस, अगर मार्केट 38,100 के अपसाइड जाता है गाइस तो उस पॉइंट पर हमें एक बुलिश मूव देखने को मिल सकता है, तो आप इस पॉइंट पर बाय कर सकते हैं। और अगर कल इसने 37,860 का लेवल ब्रेक करा गाइस तो हमें एक बिग बेयरिश मूव देखने को मिल सकता है। तो गाइस जो bank Nifty की दो मेजर लेवल्स है जो कि आपको देखना है वो है 38,100, अगर इसके ऊपर जाता है तो आप बाय करेंगे, और 37,800 860 के नीचे आता है मार्केट तो गाइस उस पॉइंट पर आप मार्केट में शॉर्ट सेल की पोजीशन क्रिएट कर सकते हैं। ओके, तो ये तो हुई bank Nifty की बात। अब हम Nifty का एनालिसिस कर लेते हैं गाइस। ओके गाइस, तो देखिए यहाँ पर मैंने Nifty 50 ओपन कर लिया है। अब जो Nifty 50 है गाइस उसका ये जो पॉइंट है ये बहुत ही मेजर रेसिस्टेंस पॉइंट है। अगर मार्केट को एक बेयरिश मूव क्रिएट करना है तो उसको 18,000 का लेवल क्रॉस करना होगा। That means अगर मार्केट 18,100 क्रॉस करता है तो इस पॉइंट पर आप एक बड़ा बिग मूव देख सकते हैं बुलिश साइड में। करंटली जो मार्केट है गाइज वो हमें डाउन साइड का सिग्नल दे रहा है। देखिए इसने अपनी मेजर सपोर्ट लेवल को ब्रेक किया है। ओके, इसका जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है गाइज वो है 17,890 के अप्रॉक्सीमेटली। तो यहाँ से मार्केट बाउंस कर सकता है। और अगर कल मार्केट ने इस लेवल को ब्रेक किया गाइज तो हमें इस पे एक बेयरिश मूव देखने को मिलेगा, वो भी अप्रॉक्सीमेटली 17,790 पर। ऑलमोस्ट 100 पॉइंट का हमें डाउन साइड देखने को मिल सकता है। और अगर कल गाइस मार्केट 18,000 के लेवल को क्रॉस करता है तो हम इसमें एक बुलिश मूव देख सकते हैं। ओके, तो जो Nifty 50 के मेजर लेवल्स हैं गाइस वो है 18,000 के अपसाइड जाएगा तो हम बाय करेंगे और 17,890 के नीचे जाता है तो हम इसे सेल करेंगे। ओके, तो ये तो हुई bank Nifty और Nifty की बात। अब हम बात कर लेते हैं कि वो कौन से स्टॉक हैं जिसमें आपको ट्रेड लेना है। वेल, ये तीनों ही intraday trading के stocks हैं। ओके, सबसे पहले गाइस हमारा क्यूमेंस इंडिया, राइट। क्यूमेंस इंडिया में गाइस अगर आप देखेंगे तो इस पॉइंट पर इसमें एक ट्रायंगल पैटर्न बना हुआ है, राइट। और अगर आप इसके मूविंग एवरेजेस भी देखेंगे तो ये अभी अभी बहुत ही नैरो हो गए। तो अगर कल मार्केट ने यहाँ से अपसाइड ब्रेक किया तो हमें एक इसमें बुलिश मूव देखने को मिल सकता है। सिमिलरली अगर इसने एक डाउन साइड ब्रेक किया तो हमें डाउन में मिल सकता है। ये एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न है तो इसमें हम दोनों ही मूव प्रेडिक्ट कर सकते हैं गाइस। देखिए अगर कल मार्केट 1135 के अपसाइड जाता है तो इसमें आप बाय का मूव क्रिएट करेंगे और अगर कल गाइस मार्केट डाउन साइड जाता है तो इलेवन 1120 के नीचे जब मार्केट डाउन जाएगा तो हम इसे सेल करेंगे। ओके, तो 1135 के ऊपर जाता है मार्केट तो आपको बाय की पोजीशन करना है। और अगर कल मार्केट गैप डाउन ओपन होता है और यहाँ से डाउन जाने लगता है तो 1120 के नीचे आप इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं। वेल गाइस, इसका जो टारगेट है वो आप ट्रायंगल पैटर्न के बेसिस में इजीली पुट कर सकते हैं या फिर आप अपने पिवट लेवल के बेसिस में आपके जो टारगेट है उसे पुट कर सकते हैं। और एज you know that कि मैं हमेशा बोलती हूँ कि जो आपका स्टॉप लॉस है वो आपको लास्ट कैंडल के हाई पर पुट करना है। ओके, तो आप जिस भी कैंडल पर ट्रेड लेंगे उसकी लास्ट वाली कैंडल के लो पर आपको आपका स्टॉप लॉस पुट करना है। तो ये हमारा फर्स्ट ट्रेड हो गया। तो I hope ये क्लियर है कि किस तरीके से आपको क्यूमेंस में, क्यूमेंस इंडिया में ट्रेड लेना है। अब हम बात करते हैं हमारे सेकंड ट्रेड की, वो है हमारा Indigo, Indigo aviation. Well guys, Indigo aviation में इस पॉइंट पर एक असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न क्रिएट हुआ है। देखिए इसमें ये एक ही रेसिस्टेंस लेवल को बार बार टच कर रहा है और मार्केट यहाँ से डाउन आ रहा है। That means कि इस पॉइंट पे जो हमारे सेलर है वो काफ़ी हैवीली एक्टिव है, राइट। और इस पॉइंट पर अगर आप देखेंगे तो लिटिल सी कंसोलिडेशन भी हुई है, राइट। इसके बाद इसने एक यहाँ पर हैमर और डोजी बनाई हुई है, वो भी ग्रीन वॉल्यूम के साथ। तो कल हमें इसमें मूव देखने को मिल सकता है। अगर कल इसने अपना मेजर जो हम, हमारी ट्रेंड लाइन है गाइस इसे ब्रेक किया तो हम nine one thousand nine hundred and seventy five के नीचे इसे सेल कर सकते हैं और गाइस इसमें हमें एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। सिमिलरली अगर इसने 2000 के ऊपर जाता है गाइस तो आप इसे बाय कर सकते हैं और इसका टारगेट होगा 2020 के अप्रॉक्सीमेटली, बिकॉज यहाँ पर एक मेजर रेसिस्टेंस लेवल है, राइट। तो इस तरीके से आप इसमें ट्रेड ले सकते हैं गाइस, दोनों ही लेवल्स हैं। अगर कल मार्केट डाउन होता है तो आपको इस लेवल पर सेल करना है और कल अगर मार्केट न्यूट्रल ओपन होता है और यहाँ से अपसाइड जाता है तो आपको 2000 लेवल पर बाय करना है और टारगेट आपको 2020 रखना है। ओके वेल गाइस, अगर इसका भी आप वनडे का टाइम फ्रेम में एनालिसिस देखेंगे तो इस पॉइंट पर भी आपको यहाँ पर बेयरिश सिग्नल देखने को मिल रहा है। देखिए फुल रेड कैंडल, वो भी हाई वॉल्यूम के साथ। तो कल मार्केट यहाँ पे आइदर अपसाइड भी हो सकता है और डाउन साइड भी हो सकता है, राइट। अब हम बात करते हैं हमारे लास्ट एंड थर्ड स्टॉक की, वो है हमारा एक्सिस बैंक। यस गाइस, अगर आप एक्सिस बैंक पे देखेंगे गाइस तो एक्सिस बैंक में एक कंटिन्यूसली ट्रेंड लाइन चल रही है, राइट। और अभी जो स्टॉक है वो अपनी लोअर लाइन पर है, राइट। तो यहाँ से कल ईदर मार्केट यहाँ से एक अप साइड जा सकता है बाउंस करके और ईदर ये अपनी ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके डाउन साइड आ सकता है। तो आपको दोनों ही साइड के इसमें ट्रेड मिल जाएंगे। अगर मार्केट यहाँ से डाउन साइड आता है तो आपको 778 के नीचे सेल करना है और अगर कल मार्केट यहाँ से अपसाइड जाता है, अपने मूविंग एवरेजेस के अपसाइड जाता है तो 787 के ऊपर आप इसे बाय कर सकते हैं। और जो टारगेट है गाइस वो आपके ट्रेंड लाइन के बेसिस में होगा, तो आप सिंपली इसमें टारगेट पुट कर सकते हैं। स्टॉप लॉस मैंने आपको बताया कि आप जिस भी कैंडल में ट्रेड ले रहे हैं उसकी लास्ट कैंडल पर आपको अपना स्टॉप लॉस पुट करना है। तो गाइज यही थे वो तीनों stocks जिसमें आपको कल ट्रेड लेना है। एंड ट्रस्ट मी गाइज, आप इनके बेसिस में ट्रेड लेते हैं तो आपको डेफिनेटली प्रॉफिट होगा। ओके गाइज, तो यही थी आज की वीडियो। आई होप आपको ये एनालिसिस समझ में आ गया होगा। मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताएगा कि आपको आज का एनालिसिस कैसा लगा। एंड येस गाइस, अगर इसमें आपको कोई भी डाउट हो तो वो आप मुझसे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एंड ऑल्सो आप मेरा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं जिसमें मैं रेगुलरली आपको ट्रेड्स देती हूँ और लाइव अपडेट्स प्रोवाइड कराती हूँ। So thank you so much guys, I hope ये वीडियो पसंद आई हो। अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो please like this video, share this video ताकि वो भी intraday trading में सही तरीके से ट्रेड लें। And also hit the like button and subscribe to my channel for more trading related videos. So thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए keep learning, keep earning and keep improving in trading. Okay.